नमस्कार दोस्तों, स्टार्ट करते हैं आज का एक बहुत बेहतरीन session. देखिए आज की क्लास के अंदर SI CI से रिलेटेड हम कॉन्सेप्ट भी देखने वाले हैं कि क्वेश्चंस के अंदर अभी CPO में करंट में काफ़ी क्वेश्चन ऐसे हैं जो बच्चों को कैलकुलेटिव लगे। तो जैसे कि आप लोग सभी जानते हैं कि मैं मैक्सिमम क्वेश्चन आपको इसी तरीके से कराता हूं कि आपको paper में समय किस तरीके से बचाना है। तो आज की क्लास में भी हम काफ़ी सारे क्वेश्चन SI CI के देखने वाले हैं, लास्ट तक जरूर देखिएगा, बहुत सारी चीज़ें आज आपको सीखने को मिलेंगी इस session के अंदर, ठीक है। तो देखिए मेन बात यह है कि SI CI जैसे कि आप सामने देख रहे हैं, पहला पार्ट है इसका, ठीक है, तो इसका भी और पार्ट भी आएगा, पर पहले पार्ट में काफ़ी सारी चीज़ें मैंने ऐसी ली हैं जो आगे आप घर पे previous year के क्वेश्चन में आप लगातार लगा सकते हैं। स्टार्ट करेंगे आज के पहले क्वेश्चन के साथ। पहला क्वेश्चन है आपके सामने, ये क्वेश्चन में आपसे बोला जाता है कि भाई किसी राशि पर दो साल का चक्रवृद्धि ब्याज दस प्रतिशत वार्षिक दर से इतना है और आपको निकालना है, वह राशि निकालनी है। अब देखिए मेन बात यह है कि दो साल के लिए दस परसेंट के हिसाब से आपको पता होना चाहिए नेट रेट क्या होता है। नेट रेट अगर आप दो साल के हिसाब से निकालते हैं तो देखिए पहली चीज, अगर ये दस परसेंट है पहले साल का, दूसरे साल का क्या होगा, दस परसेंट तो होगा ही होगा, इसका दस परसेंट और जुड़ जाता है, यानी हम बोलते हैं नेट जो है इक्कीस परसेंट हो जाता है, ठीक है। आप इससे भी निकाल सकते हैं, आप एक्स वाई वाले फॉर्मूले से भी निकाल सकते हैं, ten plus ten plus ten square by hundred. तो वो चीज़ आपको डायरेक्ट पता होनी चाहिए, ये भी आपको डायरेक्ट पता होना चाहिए। इक्कीस परसेंट आ गया। अब आगे बढ़ते हैं। अब दो साल में जो ब्याज हो गया वो इक्कीस परसेंट हो गया, और इक्कीस परसेंट की जो वैल्यू आपको दे रखी है वो दे रखी है यहाँ पर one five two two point five. अब देखिए दो तरीके होते हैं, या तो आप इसे डायरेक्ट ही लिखें, ठीक है, पर क्योंकि ये है डेसिमल वाला नंबर, इस चीज़ पे मैं एक session बहुत ज़बरदस्त लेके जल्दी से लेके आने वाला हूँ, ठीक है। तो मेन बात यह है कि अब आप देखेंगे कि भाई इस कैलकुलेशन को one five two two point five zero, ठीक है, इसको आप किस तरीके से सॉल्व करेंगे। या तो आप डेसिमल में भी लिख सकते हैं, नहीं तो अगर मैं इसका दुगना कर दूं, दुगना इसलिए क्योंकि ये पॉइंट फाइव जीरो है, पंद्रह सौ का तीन हज़ार, साढ़े बाईस का पैंतालीस, तीन हज़ार पैंतालीस बटे दो, मैं ये लिख देता हूँ, तो काम करने में थोड़ी सी आसानी हो जाती है। एक पूरा session आएगा आपका इसके लिए, इंस्पेक्टर चालीसा करके एक session बहुत जल्दी आने वाला है जो कि लाइव रहेगा, तो उसमें आपको यही सिखाया जाएगा ये कैलकुलेशन आपको आसानी किस तरीके से बनानी है। इक्कीस परसेंट की वैल्यू ये है, सौ परसेंट आपको निकालना है, अब देखिए या तो ये है कि पूरा सॉल्व करें, पहली चीज़ तो ये हो गई कि आप पूरा अगर सॉल्व करते हैं इसे, ठीक है, पूरा सॉल्व करने का मतलब है या तो आप इसे पूरा 21 से डिवाइड करें, ठीक है, नहीं तो आप क्या कर सकते हैं कि 21 से डिवाइड ना करके आप 3 से डिवाइड कर सकते हैं कि भाई तीन सत्ते इक्कीस, ये हो गया 3 धाम और 15। अब मैं क्या करता हूँ, इसमें डीएस कॉन्सेप्ट लगा लेता हूँ। डीएस कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा, ठीक है। डीएस कॉन्सेप्ट अगर मैं लगाता हूँ इसके अंदर, इसके अंकों का योग क्या हो गया, 7 हो गया, इसके अंकों का योग 1 हो गया, 7/2 जो कि 8 हो गया, और ये नीचे 7 आएगा तो नीचे 7 होता है तो ऊपर 4 होता है, तो 8 चौक 32 यानी 5 आ गया। जिसके अंकों का योग 5 होगा वही ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। आप देखते हैं यहाँ पर इसके अंकों का योग 5 है, इसका नहीं है, इसका नहीं है, इसका नहीं है, तो ये ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। आप 21 से भी काट सकते थे। देखिए डीएस अगर किसी को समझ नहीं आया है तो वो डीएस की मेरी सभी वीडियोस देखें पहले। डीएस कॉन्सेप्ट पे मैंने 3 सेशन लिए हैं यूट्यूब पर, तो लगातार आप वो तीनों सेशन देखिए, उसके बाद ये चीज़ भी बहुत आराम से समझ आ जाएगी। और ये क्वेश्चन CPO 2019 का है, ठीक है। अब कैलकुलेशन पार्ट अगर अच्छा नहीं है तो देखिए इसमें लगातार आपको सॉल्व करना पड़ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये, एक सेकंड रुकिए जरा, मैं थोड़ा कुछ, ठीक है, थोड़ा देखने में भी दिक्कत हो रही होगी आप लोगों को, इसलिए मैंने अभी सॉल्व कर दिया आप लोगों के लिए, ठीक है। आइए स्टार्ट करते हैं अगला क्वेश्चन। दो समान राशि को 8% और 4% साधारण ब्याज पे लगाया जाता है समान समय पर। पहली राशि दूसरे से 2 साल पहले मिल जाती है और प्रत्येक धनराशि 14,500 रुपये हो जाती है। अब बहुत सिंपल सी बात देखिए यहाँ पर। अब देखिए काफ़ी बच्चे इसे डिटेल में बहुत ज़्यादा ले जाएंगे, पर इतना डिटेल में ले जाने की आपको ज़रूरत ही नहीं है। आप ध्यान से समझिए, आपको क्या दे रखा है, पी सेम दे रखा है, आपको क्या दे रखा है, ए सेम दे रखा है। जब पी भी सेम है और ए भी सेम है, इसका मतलब इंटरेस्ट सेम रहेगा।
ठीक है, जब पी भी सेम है और ए भी सेम है तो इंटरेस्ट सेम रहेगा। और इंटरेस्ट क्या होता है, P into R into T, और ये क्या है, सेम है यानी कांस्टेंट है। ठीक है, अगर ये कांस्टेंट है तो देखिए P into R into T constant हो गया, P तो पहले से ही कांस्टेंट था, R into T constant हो गया। अब दो चीजें गुणा करके अगर वो कांस्टेंट है तो एक दूसरे पे उल्टा निर्भर करेगी, यानी R inversely proportional to T आ जाएगा। अब मेन कॉन्सेप्ट वाली बात है, देखिए इसे सॉल्व नहीं करना लगातार, कॉन्सेप्ट पे जाना है। आपने देखा दर का अनुपात कितना है, दो अनुपात एक, रेट का, टाइम का कितना हो गया एक दो, टाइम में जो अंतर है वो कितना दे रखा है, दो साल, यानी एक की वैल्यू दो साल हो गई, ठीक है, दो की वैल्यू चार साल हो गई। अब अगर यहाँ देखते हैं, यहाँ जो रेट है आपका कितना था, यहाँ था रेट आठ परसेंट, तो आठ परसेंट के हिसाब से दो साल में कितना इंटरेस्ट मिल जाएगा, सोलह परसेंट इंटरेस्ट मिल जाएगा। इसका मतलब ये हो गया कि भाई एक सौ सोलह परसेंट की वैल्यू आपको दे रखी है, ये कितनी है, चौदह पाँच सौ। ठीक है, ये एक सौ सोलह की वैल्यू आपको चौदह पाँच सौ दे रखी है। अगर आपको निकालना क्या है, प्रत्येक राशि, यानी सौ परसेंट निकालना है। अब देखिए अगेन मैं अगर डीएस कॉन्सेप्ट लगाता हूँ, इसके अंकों का योग कितना है, एक है, इसके अंकों का योग कितना है, आठ है। नीचे अगर आठ होता है तो ऊपर आठ से गुणा कर देते हैं, तो यानी जिसके अंकों का योग आठ होगा वही ऑप्शन आपके आंसर हो जाएगा, यानी एट डी एस आएगा। एट डी एस किसका है, इसका तो नहीं है, इसका है, इसका नहीं है, इसका भी नहीं है। ठीक है, यानी बी ऑप्शन आपका आंसर आ जाएगा। उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन आपको क्लियर होगा। देखिए अगर मैं इस क्वेश्चन को करता तो मैं इसी तरीके से करता, मैं इसमें ये पार्ट लिखता नहीं, मैं यहाँ देखता दो एक एक दो, अंतर हो गया दो का, एक की वैल्यू दो आ गई, सोलह परसेंट हो गया, एक सौ सोलह की वैल्यू ये हो गई, एक सौ सोलह की वैल्यू ये है, सौ निकालना है, डायरेक्ट डीएस लगाते हैं, उसके अंकों का योग एक, एक बटा आठ यानी आठ, तो जिसके अंकों का योग आठ हो गया वो ऑप्शन मेरा आंसर हो जाता। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आप भी घर पे इसी तरीके से करेंगे सीखने के बाद। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। एक राशि बारह हजार सात सौ सतहत्तर रुपये साठ पैसे हो जाती है दो साल में, और दे रखा है ब्याज दर पंद्रह प्रतिशत और एट मंथली कह रहा है। देखिए बात समझिएगा, अब रेट देखिए, वैसे मैं क्लास में भी ये बात बताता हूँ, अब रेट आपके हिसाब से नहीं आएगा कि आज तक आपने एनुअल रेट पढ़ा था और उस हिसाब से पूछ लिया गया। अब यहाँ पर क्या है, देखिए बारह महीने की रेट दे रखी है पंद्रह परसेंट, आठ महीने की कितनी हो गई, आठ महीने की रेट कितनी हो गई, तो आप देखेंगे या तो आप मल्टीप्लाई करके निकाल लीजिए, दस परसेंट आ जाएगा, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस बटा बारह, या फिर आप ये भी कर सकते हैं चार तिया बारह, चार दूनी आठ, तीन की वैल्यू पंद्रह तो दो की दस, तो दस परसेंट रेट आ गई आठ महीने के हिसाब से। अब आपको साल कितने दिए गए हैं, दो साल। दो साल का मतलब हो गया चौबीस महीने। चौबीस महीने में आठ मंथ कितनी बार आएगा, तीन बार आएगा। यानी एक तरीके से क्वेश्चन बन गया ये कि दस परसेंट आपकी दर है, तीन साल वाला क्वेश्चन बन गया। दस परसेंट के हिसाब से तीन बारी में इंटरेस्ट जो बनता है वो तैंतीस पॉइंट एक परसेंट बनता है। ठीक है, तो यहाँ जो वैल्यू आपको दे रखी है एक सौ तैंतीस पॉइंट एक की दे रखी है, और ये जो वैल्यू है ये इतनी है one two triple seven six zero. ठीक है, और आपको निकालना है एक्स की वैल्यू यानी हंड्रेड परसेंट। ठीक है, इतने परसेंट की वैल्यू आपको दे रखी है, इतने परसेंट की आपको निकालनी है सौ परसेंट की। इसके अंकों का योग सत्ताईस सौ नौ हो गया, ये बचा तीन, ये क्या आ गया नीचे आठ, नीचे आठ होता है तो ऊपर आठ, तीन अट्ठे चौबीस यानी छः, छः है किसी के अंकों का योग। तो अगेन डीएस कॉन्सेप्ट लगाया हमने, सी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा, यानी नाइन्टी सिक्स हंड्रेड आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, तो ये सभी क्वेश्चन आपके CPO 2019 के हैं, और डीएस कॉन्सेप्ट ऐसे मैंने आज नहीं सालों पहले पढ़ाया था, अगर किसी ने नहीं पढ़ा है तो वो आज ही जरूर देखिए, काफ़ी जगह कैलकुलेशन मिनिमाइज करने के लिए हेल्पफुल रहेगा। और मेन बात ये भी है, देखिए ये चीज़ आपने लिखी जरूर है यहाँ पर। अब जैसे कि पेन फ्री हैबिट्स चल रही है तो आपको ये सब चीज़ें करनी पड़ेगी। बारह महीने की अगर पंद्रह परसेंट है, आठ की कितनी, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस बटे बारह, दस परसेंट, दस परसेंट क्या आ गया, आठ महीने का आ गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता हूं मैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका ये है, ठीक है, ये क्वेश्चन है नेक्स्ट आपका। मेरे ख्याल से सेम वैसा ही क्वेश्चन है जैसा हमने अभी किया था, तो मैं इस क्वेश्चन को डायरेक्ट ही करूंगा। ठीक है, आप भी कोशिश करिए डायरेक्ट समझने की। देखिए एक बार चीज अगर आ जाती है ना तो प्रीवियस एक्सपीरियंस को लेके आगे बढ़ना होता है, ऐसा नहीं है कि आप दोबारा से नई शुरुआत कर रहे हैं बार बार। ये मैं बार बार क्लास में बोलता हूँ। तो अब जैसे कि ये क्वेश्चन है हमने पहले किया हुआ है, आप देखते हैं कि भाई अंतर कितना आ गया, अनुपात कितना आ गया, पाँच चार का, और ये कितना हो जाएगा टाइम, चार पाँच हो जाएगा। चार पाँच का मतलब क्या हो गया, बात समझिएगा, चार पाँच का मतलब क्या हो गया, एक यूनिट की वैल्यू दो साल, चार की वैल्यू आठ साल, आठ साल के हिसाब से दस परसेंट, यानी आप कहेंगे अस्सी परसेंट इंटरेस्ट मिल रहा है। अस्सी परसेंट इंटरेस्ट मिलने के बाद कोई राशि इतना हो रही है, एक सौ अस्सी परसेंट की वैल्यू आपको दे रखी है जो कि छत्तीस नौ सौ है, ठीक है, एक सौ अस्सी परसेंट की आपको वैल्यू निकालनी है, प्रत्येक राशि कितनी थी। अब ये कैसा है देखिए, ये बताने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, अभी दूसरा क्वेश्चन कराया शायद मैंने, ठीक है, सेम उसी टाइप का क्वेश्चन है। ये भी क्वेश्चन आपका CPO करंट का है दो हज़ार उन्नीस का। अगर मैं सौ परसेंट की वैल्यू निकालता हूँ, अब डीएस कॉन्सेप्ट में जो आपको बताया गया था ये कि तीन और नौ, नौ या छः नहीं आना चाहिए, आप काटिए नौ से पहले तो नौ से बीस गुना हो गया, ये हो गया नौ चौक छत्तीस, एक जीरो। अब एक काम जरूर कर सकते हैं आप, आप ये देख सकते हैं कि भाई जो आंसर होगा वो इकतालीस का मल्टीपल हो जाएगा, इकतालीस का मल्टीपल, यानी पूरी कैलकुलेशन ना भी करूं मैं केवल mg concept लगाता हूं तो इकतालीस का मल्टीपल मेरे को मिलेगा। इकतालीस का मल्टीपल, इकतालीस से देखिए डबल जीरो तो किसी के भी नहीं जाएंगे, इस तरीके से चेक किया जाता है, डबल जीरो में इकतालीस नहीं आ सकता, इसमें आएगा इकतालीस पंजे, ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, तो ए ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करता हूं सभी को समझ आ गया होगा। अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। ये है आपका अगला क्वेश्चन। अब देखिए काफी बच्चे ना इस परेशान रहते हैं कि लगातार कैलकुलेशन उन्हें परेशान कर रही है, ठीक है, पर कैलकुलेशन के लिए कुछ काम आपको घर से ही करना पड़ेगा। जैसे मैं आपको बता रहा हूँ वैसा करिए, लॉजिकली चीज़ों को दिमाग में सॉल्व करिए। जो स्टेप ऐसा लगता है कि इसे लिखे बिना काम नहीं चल सकता, केवल उतना लिखना है, ज़्यादा नहीं लिखना। अब जैसे मैं इस क्वेश्चन पे आता हूँ, बात समझिएगा, पाँच हजार रुपये की राशि बहत्तर सौ रुपये हो गई आठ वर्ष के अंदर, ठीक है, और आपको ये बताना है कि भाई पैंसठ सौ पचास रुपये की राशि चार वर्ष में कितनी हो जाएगी समान दर से, कंपाउंड इंटरेस्ट से। अगर मैं देखता हूँ पाँच हजार की राशि पर ब्याज मिल गया बाईस सौ रुपये, बाईस सौ रुपये अगर मेरे को ब्याज मिल रहा है, बात समझिएगा कितना परसेंट हो गया, चवालीस परसेंट हो गया। अब ये चीज़ कैलकुलेट करने के लिए समय नहीं लगना चाहिए। अगर आपको समय लग रहा है तो एक बार परसेंटेज की वीडियो जरूर देखिएगा मेरी, जो मैंने कैलकुलेशन पे बेस डाल रखी है, ठीक है। तो चवालीस परसेंट हो गया।
चवालीस परसेंट आठ साल में, इसका मतलब क्या हो गया? इसका मतलब ये हो गया कि भाई चार साल में, चार साल का रेट मिल गया बीस परसेंट, क्योंकि बीस परसेंट के हिसाब से दो साल का नेट आप निकालते हैं तब चवालीस बनता है, ठीक है। तो बीस परसेंट चार साल का रेट हो गया, यानी चार साल में वो राशि बीस परसेंट हो जाएगी, ठीक है। अब अगर मैं देखता हूं, देखिए ध्यान से, पैंसठ सौ पचास रुपये है, चार साल में इंटरेस्ट कितना मिल जाएगा? बीस परसेंट। बीस परसेंट का मतलब हो गया एक बटा पाँच, ठीक है। एक बटा पाँच अगर आप इसको करते हैं तो देखिए आप ये भी कर सकते हैं कि यहाँ पर भी आप डीएस लगा सकते हैं, ठीक है, डीएस भी लगा सकते हैं, नहीं तो डायरेक्ट भी देखिए सीधा आंसर आ रहा है, तेरह पंजे पैंसठ और ये दस आ गया, ठीक है, ये आपका आंसर हो जाएगा। उम्मीद करता हूँ सभी को ये बात क्लियर होगी, बी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा क्वेश्चन था ये भी, ये तो क्वेश्चन थोड़ा कैलकुलेटिव सा लग रहा है, कैलकुलेटिव क्वेश्चन है देखिए काफ़ी ज़्यादा, ठीक है। अगर मैं ध्यान से देखता हूँ क्वेश्चन को तो मेरे को काफ़ी कैलकुलेटिव लग रहा है क्वेश्चन, जिसमें मेरे को काफ़ी काम करना पड़ सकता है, ठीक है। एक्स परसेंट इस पे, एक्स परसेंट का मतलब हो गया एक सौ छियासी एक्स। आगे वो बोलता है इससे दुगनी राशि इतने परसेंट पे, अट्ठारह छह सौ का दुगना, और देखिए डबल जीरो तो परसेंट से कट गया, एक सौ छियासी को दो से गुणा करना है और एक्स से गुणा करना है, तो two x into one eighty six, ठीक है, प्लस दो गुना हो गया किसका, एक सौ छियासी के दो गुने का चार गुना हो गया, यानी एक सौ छियासी का चार गुना हो गया, ठीक है। अब ये राशि किसके बराबर आ गई, टोटल इंटरेस्ट आ गया तेईस one one zero point five, तेईस one one zero point five upon सात बटा दो, ये सात आएगा ये दो जाएगा। सात बटा दो इसलिए किया क्योंकि मैंने एक साल का इंटरेस्ट निकाला है, ठीक है। अब इसे अगर काटते हैं, सात से अगर काटते हैं और दो से मल्टीप्लाई करते हैं, तो देखिए सात से डेसिमल में काटना तो मुश्किल है, कि बेटर ये रहेगा कि आप इसे दो से गुणा करके फिर काटिए। दो से अगर आप गुणा कर देते हैं तो ये छियालीस हो गया, दो सौ बीस, दो सौ इक्कीस हो गया, छियालीस दो सौ इक्कीस, ठीक है, ये आ गया डिवाइड बाय सेवन। ठीक है, डिवाइड बाय सेवन अगर आप करते हैं तो देखिए कितना आ गया, सात छिक बयालीस बचा चार, सात छिक बयालीस जीरो तीन, इतना आ गया, छियासठ सौ तीन आ गया आपका। ठीक है, अब मैं यहाँ पर देखता हूँ एक सौ छियासी इंटू तीन, अट्ठारह तीन चौवन, छः तीन अट्ठारह, पाँच सौ अट्ठावन एक्स। एक सौ छियासी इंटू चार, अट्ठारह चौक बहत्तर। ये मल्टीप्लाई वाली ट्रिक सारी आप कैलकुलेशन में देखिए, इंस्पेक्टर चालीसा की मैंने वीडियो बना रखी है काफ़ी डिटेल में। अट्ठारह चौक बहत्तर, सात सौ बीस, छः चौक चौबीस, सात सौ चवालीस, सात सौ चवालीस आपने सब्ट्रैक्ट कर दिया इसमें से। अगर सात सौ चवालीस आप घटाते हैं इसके अंदर से, ठीक है, तो देखिए छः सौ तीन तो चला ही गया, बचा एक सौ तैंतालीस। ठीक है, तो ये आ गया आपका तेरह में से चार गया, नौ आ गया, ये पाँच आ गया, ये नौ आ गया। ठीक है, तो आपका आ जाएगा ये फाइव एट फाइव नाइन। इतना काम तो मुझे करना पड़ा इस क्वेश्चन के अंदर, तो मतलब कैलकुलेटिव क्वेश्चन ही रहेगा ये। x की वैल्यू ये आ गई आपकी, तो अगर x निकालना है आपको तो ये आ गया आपका five eight five nine upon five five eight. ये मुझे कैलकुलेट करना है। अब या तो देखिए सीधी सी बात, ऊपर वाला जो नंबर है और नीचे वाला जो नंबर है अगर आप उसे काटते हैं, या फिर आप डायरेक्ट ही अगर देखें, अगर आप देखते हैं इसका दस गुना, ठीक है, अगर ग्यारह गुना करेंगे, पचपन को अगर मैं ग्यारह से गुणा करूंगा, ग्यारह पंजे पचपन होता है, ग्यारह पंजे पचपन, छः हजार से ऊपर चला जाएगा लगभग, तो ग्यारह से थोड़ा कम आएगा, यानी साढ़े दस परसेंट आ जाएगा लगभग आएगा। ये भी एक्यूरेट आंसर का नहीं पता, लगभग मैंने कैलकुलेट किया है। ठीक है, तो बी ऑप्शन आपका आंसर हो जाएगा। तो कैलकुलेटिव क्वेश्चन था, कुछ एक क्वेश्चन देखिए बन जाते हैं ऐसे, पर डिपेंड करता है कि आपकी कैलकुलेशन स्पीड कैसी है। जैसे मैंने इसे तुरंत दिमाग में दो से गुणा कर दिया, यहाँ पर अगर आप देखें तो मैंने एक स्टेप नहीं लिखा, मैंने डायरेक्ट ये लिखा, और फिर आप मल्टीप्लीकेशन अगर आप देखें कि इसको चार से गुणा करना, घटाना, इसको तीन से गुणा करना, फिर लिखना। अब ये चीज़ें मैंने कहाँ करी है, माइंड में करी। माइंड में करने से क्या हुआ, केवल दो ही स्टेप बने, एक पहला ये और दूसरा ये, तीसरा ये। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका ये, ये तो सेम वैसे ही क्वेश्चन लग रहा है। हम्म, हम्म, ठीक है जी, चलिए टोटल इंटरेस्ट तीन साल में इतना मिल रहा है, तीन साल का इंटरेस्ट इतना दे रखा है। एक साल का अगर मैं इंटरेस्ट निकालता हूँ तो तीन से काटना पड़ेगा, तीन से अगर मैं काटता हूँ तो पच्चीस तिया पिचहत्तर और ये पच्चीस सौ पचास आ जाएगा। पच्चीस सौ पचास क्या हो गया, तीन साल का इंटरेस्ट हो गया इसका टोटल का। तीन साल का इतना था, एक साल का इतना हो गया, पच्चीस सौ तिया पिचहत्तर और पचास आ गया। अब एक साल की अगर मैं यहाँ से निकालता हूँ, बात समझिएगा ध्यान से, सेम वैसे ही क्वेश्चन है। एक्स परसेंट का मतलब एक सौ पाँच हो गया, जीरो तो आप काट ही देंगे और परसेंटेज हटा देंगे। एक सौ पाँच और एक सौ पैंतीस, दो सौ चालीस एक्स हो गया। देखिए पहला स्टेप ही मैंने ये लिखा है, बाकी कुछ नहीं लिखा अभी तक। और एक सौ पैंतीस इंटू दो, दो सौ सत्तर हो गया, ठीक है, ये टू सेवेंटी आ गया। अब आप ध्यान से देखते हैं दो सौ चालीस एक्स की वैल्यू क्या आ गई, इसमें से दो सौ सत्तर घटेगा यानी बाईस सौ अस्सी हो जाएगा, ठीक है। और x की अगर मैं वैल्यू निकालता हूँ तो बाईस सौ अस्सी बटे दो सौ चालीस ये आ गया, ठीक है, जीरो से जीरो कट गया। तो आप देखते हैं चौबीस धाम एक दो सौ चालीस होता है, चौबीस धाम दो सौ चालीस होता है, पर आप यहाँ देख पा रहे हैं कि दस से थोड़ा सा कम है, और थोड़ा कितना कम है, ये आपका हो गया, ठीक है, इससे बारह, बारह हो गया, ठीक है। दोबारा से देख लेते हैं, बाईस सौ अस्सी एक बार क्वेश्चन मैं चेक कर लेता हूँ, बिल्कुल ठीक है, ठीक है। तो ये लगभग कितना आ गया, चौबीस हो गया आपका। चौबीस में अगर आप देखें तो टू पॉइंट फोर, ठीक है, टू पॉइंट फोर क्या हो गया, ये आपका टेन परसेंट हो गया। अगर चौबीस से अगर आप काटते हैं, अगर मैं चौबीस से काटता हूँ तो दस परसेंट से थोड़ा कम आएगा, और दस परसेंट से कितना कम आएगा, आधा परसेंट कम आएगा, आधा परसेंट कम हो गया यानी साढ़े नौ परसेंट हो गया लगभग। तो साढ़े नौ परसेंट आपका आंसर हो जाएगा, यानी बी ऑप्शन आंसर आ जाएगा, ठीक है। आइए बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन पर। ये अच्छा क्वेश्चन था, देखिए ऐसे पिछला क्वेश्चन था वो भी मेरे को क्वेश्चन अच्छा लगा, क्योंकि इसमें ना आपकी कैलकुलेशन स्किल की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। अगर कैलकुलेशन स्किल अच्छी नहीं है तो डेफिनेटली देखिए दिक्कत होगी ही होगी, ठीक है। अब जैसे मैंने यहाँ पर देखा कि भाई दो सौ चालीस है, ये इंटू हंड्रेड भी होगा यहाँ पर, सीधी सी बात है, परसेंटेज अगर आप निकालते हैं तो एक जीरो से एक जीरो कैलकुलेट करके आप परसेंटेज निकालेंगे, ये आंसर आ जाएगा, एक्स की वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। तो एक्स की वैल्यू आ गई nine point five percent. Next question पे आएंगे।
लास्ट टू क्वेश्चन सेम थे, ये क्वेश्चन शायद थोड़ा अलग है। क्वेश्चन क्या है आपका, चक्रवृद्धि ब्याज दे रखा है किसी राशि पर किसी निश्चित ब्याज दर से दूसरे साल का। क्वेश्चन थोड़ा अलग है, देखिए पहले साल का ब्याज, दूसरे साल का ब्याज और तीसरे साल का ब्याज। जो दूसरे साल का ब्याज है ना वो तैतीस सौ रुपये दे रखा है आपको। देखिए हमें पता है तीसरे साल जो ब्याज मिलता है वो इस ब्याज पे एक्स्ट्रा ब्याज मिलता है, तीन सौ तीस रुपये एक्स्ट्रा हो गया, तो यानी यहाँ से ब्याज दर आ गई आपकी दस प्रतिशत। देखिए किसी भी वर्ष में पिछले वर्ष की तुलना में वो राशि तो मिलती है जो पिछले वर्ष थी, साथ में कुछ अलग राशि और मिलती है। वो अलग राशि क्या होती है, जो पिछले साल राशि आई थी उस पर ब्याज होता है। तो वो आपने यहाँ से देखा कि भाई दस परसेंट तो आपका इंटरेस्ट हो गया। अब दस परसेंट इंटरेस्ट होने से क्या फायदा हुआ, आइए देखते हैं। अगर आपको निकालना है ढाई साल का, ठीक है, ढाई साल का आपको क्या निकालना है, अमाउंट निकालना है। अमाउंट निकालना है तो काम देखिए वैसे ही आसान हो जाता है। किस तरीके से, जैसे कि आप देखते हैं अगर दस परसेंट की वैल्यू तैतीस सौ रुपये है, ठीक है, दस परसेंट की नहीं है ये ग्यारह परसेंट की है। ग्यारह परसेंट की क्यों है वो समझिएगा पहले। पहले साल अगर दस परसेंट इंटरेस्ट है तो दूसरे साल ग्यारह परसेंट मिलता है, तीसरे साल बारह पॉइंट एक परसेंट मिलता है, दस दस परसेंट जुड़ता रहता है, तब जाके तैंतीस पॉइंट एक बनता है। अब ग्यारह परसेंट की वैल्यू तैंतीस सौ है, ठीक है, ग्यारह परसेंट की वैल्यू तैंतीस सौ है, सौ परसेंट की कितनी हो जाएगी, तीस हजार हो जाएगी। यानी तीस हजार रुपये वो राशि थी जिसके बारे में जानकारी दी गई है। तो तीस हजार रुपये की राशि पर आपको निकालना है ढाई साल में दस परसेंट के हिसाब से वह राशि कितनी हो जाएगी। देखिए दस परसेंट अगर होता है कभी भी तो मैंने आपको बताया था ग्यारह बटा दस, और ऐसा दो बार हो रहा है। और मैंने आपको ये भी बताया था कि भाई अगर ऐसा है तो लिखने की भी जरूरत कम पड़ती है। पहले आप ये देखते हैं कि ग्यारह का मल्टीपल होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद अगर मैं यहाँ देखता हूँ आगे क्या है, आधा वर्ष है, आधे वर्ष का इंटरेस्ट हो गया पाँच परसेंट। पाँच परसेंट का मतलब हो गया एक सौ पाँच बटा सौ। आप ये भी लिख सकते थे या इक्कीस बटा बीस भी लिख सकते थे, बात एक ही है। अब ध्यान से देखने वाली बात यहाँ पर बहुत ध्यान से समझिएगा। अब यहाँ अगर मैं ध्यान से देखता हूँ तो मैं ये बात सोच पा रहा हूँ कि भाई मेरे को ना इसका आंसर निकालना है, ये कैलकुलेशन करनी है। जो बच्चे लगातार मेरे साथ जुड़े हैं आपको पता है कि इस टाइप के कैलकुलेशन में हम मैक्सिमम 90% ऑप्शन से काम कर लेते हैं, 90% केसेस में, ठीक है। आप देखते हैं जो आंसर आएगा 3 इसमें आ रहा है, 3 इसमें आ रहा है, 9 का मल्टीपल आएगा। 9 का मल्टीपल देखता हूँ पहले तो, ये ऑप्शन तो कट गया, ये ऑप्शन भी है, ये ऑप्शन भी है, ये ऑप्शन भी है, 3 ऑप्शन अभी भी बच गए, ठीक है। यानी 9 के मल्टीपल से तो हमारा काम नहीं चल पाया। अब मैं देखता हूँ आंसर जो आना चाहिए वो 11 का भी मल्टीपल आना चाहिए, ठीक है। 11 का मल्टीपल होना चाहिए mg concept से, ठीक है। अगर मैं देखता हूँ 11 का मल्टीपल 0 में तो 11 नहीं हो सकता, इसलिए 0 तो पहले ही हटाइए। 36 में 11 वैसे ही नहीं आएगा। अब मैं इसमें 11 चेक करता हूँ, 3 और 1 4 और 5 9, 8 और 1 9, ये 11 का मल्टीपल है। इसमें चेक करता हूँ 3 2 5 और 5 10, 7 और 1 8, इसमें नहीं है। तो हुआ क्या कि भाई भले ही कॉन्सेप्ट हमें लगाना पड़ा दो बार, पर कैलकुलेशन नहीं करनी पड़ी है। और अगर आपको लगता है कि भाई बिना कैलकुलेशन के आप कर सकते हैं तो बात अलग है, नहीं तो मेरा मानना ऐसा है कि ये तरीका बहुत बेस्ट है और इसमें लिखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जो बच्चे लगातार मेरे साथ जुड़े हैं वो जानते हैं अच्छे से कि भाई इस टाइप के कैलकुलेशन में तो मैं लिखता भी नहीं हूँ, ये ये लिखना भी नहीं होता, डायरेक्ट दिमाग में पता लग जाता है। जैसे कि मुझे ये क्वेश्चन करना हुआ, मैंने ये देखा कि भाई कितना इंटरेस्ट है, 330 रुपये, यानी 10% का इंटरेस्ट हो गया। 10% के हिसाब से दूसरे साल का क्या हो गया, 11% हो गया। 11% की वैल्यू 3300 है, 100% कितना हो गया, 30,000 हो गया। 30,000 रुपये की राशि पे या 10%, फिर 10%, फिर 5% इंटरेस्ट देना है। या तो आप ये कर सकते हैं नेट रेट निकालिए। नेट रेट निकालने का तरीका भी मैंने परसेंटेज में आपको अच्छे से बताया, ठीक है। या फिर दूसरा ये है कि अगर 30,000 रुपये है तो ग्यारह बटे दस का स्क्वायर प्लस एक सौ पाँच बटे सौ प्लस कह रहा हूँ मल्टीप्लाई एक सौ पाँच बटे सौ, तो इधर भी 3 आ रहा है, इधर भी 3 आ रहा है, आंसर में 9 आएगा। 11 का मतलब है 11 का मल्टीपल आएगा। मैं देखूंगा सीधा, ये लिखूंगा भी नहीं कुछ भी, ठीक है, और आपका आंसर आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूँ, देखिए आज के session में हमने सभी CPO 2019 के क्वेश्चन लिए हैं और कुछ एक क्वेश्चन कैलकुलेटिव भी थे, पर देखिए सारी वैरायटी है, जो आया है तो आया है, किसी एक आध क्वेश्चन में हमें टाइम भी लग सकता है, पर उसके अंदर भी मैंने आपको बताया कि स्टेप आपको कैसे लिखने हैं, कौन से स्टेप आप काट सकते हैं, ठीक है। तो देखिए लगातार session आप लोगों के लिए आ रहे हैं, हफ्ते में 2 से 3 या 4 session लगातार आप लोगों को मिल रहे हैं और ये आगे भी मिलते रहेंगे। पर ये जरूर कहूँगा जितने भी बच्चे वीडियो देखते हैं वो ज़्यादा से ज़्यादा सभी लाइक करिए, और जब 2000 लाइक हो जाएंगे देखिए तब जाके अब आपकी नेक्स्ट वीडियो आया करेगी, जब आपके 2000 लाइक्स हो जाएंगे, ठीक है। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको शेयरिंग वेयरिंग करना है, कुछ नहीं करना। जब 2000 लाइक हो जाएंगे उसके बाद आपकी नेक्स्ट वीडियो अपलोड होगी। और अगर आपको ऐसा लगता है कि भाई आपने एक दिन में ही 2000 लाइक करवा दिए, तो आपकी नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट डे ही आ जाएगी, ठीक है। तो ये आपका टारगेट है जो आपको सभी को पूरा करना है। और देखिए एक चीज़ और है, अब जैसे हम अलग-अलग वीडियो बना रहे हैं, अलग-अलग चैप्टर्स की ले रहे हैं, आप में से किसी को ऐसा लगता है कि सर हाँ मेरा टॉपिक पहले लेना चाहिए आपको, ठीक है, ये वाला टॉपिक कराना चाहिए, इस पे बेस एक session लाइए, तो आप सभी से मैं कहूँगा कि आप सभी ना कमेंट करिएगा वीडियो के नीचे, ठीक है, सभी को कमेंट करना है और कमेंट में बताइएगा कि आप कौन सा टॉपिक मेरे से देखना चाहते हैं। मैं देखूंगा मेजोरिटी ऑफ बच्चा मुझसे क्या पढ़ना चाहता है, और जब मुझे पता लगेगा कि भाई इसके मेजोरिटी ऑफ कमेंट हैं तो हम कोशिश करेंगे कि नेक्स्ट session उसी पे लाने की, ठीक है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट session में। उम्मीद करते हैं कि आज का session आपको बहुत बढ़िया लगा होगा और टारगेट मत भूलिएगा 2000 पूरा करना है, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट session में। जय हिंद।